नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। और गाइज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Public Provident Fund यानी कि PPF के बारे में। दोस्तों आजकल के इस महंगाई के ज़माने में सेविंग्स होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपके पास सेविंग्स नहीं है तो लाइफ में आने वाली फाइनेंशियल इमरजेंसीज को मैनेज करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। फिर चाहे वो आपके बच्चों के कॉलेज की फ़ीस हो या कोई अदर फंक्शंस वगैरह के लिए फंड्स अरेंज करना। ऐसे सिचुएशंस में व्यक्ति जो है वो लोन लेने के लिए, उधार लेने के लिए मजबूर हो जाता है और फिर उस सिचुएशन से निकलना, उस लोन के चक्रव्यूह से निकलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। सो गाइज इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसे सेविंग स्कीम के बारे में बताने वाला हूँ जो इंडिया में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, सेफ है, सिक्योर है एंड इंडिया में ये one of the highest interest paying saving scheme है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Public Provident Fund के बारे में और आज की ये वीडियो Public Provident Fund के बारे में ही होने वाली है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। सो गाइस सबसे पहले समझते हैं कि ये Public Provident Fund scheme है क्या और इंडिया में इसको लाया क्यों गया था। तो गाइस Public Provident Fund एक long term savings and investment scheme है जिसे कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा रेगुलेट एंड मैनेज किया जाता है। PPF को साल नाइनटीन सिक्सटी एट में Public Provident Fund Act nineteen sixty eight के रूप में इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा लाया गया था। इसको लाने का प्राइम ऑब्जेक्टिव था इंडिया के लोगों में सेविंग्स, इन्वेस्टमेंट की आदत को बढ़ावा देना, सो that लोग सेविंग्स में PPF वगैरह जैसे स्कीम्स में इन्वेस्ट करके अपने रिटायरमेंट के लिए फंड्स जमा कर पाएँ। PPF सेफ है और उसके tax benefit and higher interest rates की वजह से ये इंडियन इन्वेस्टर्स की one of the favourite choice है। अब समझते हैं कि PPF में अकाउंट ओपन कराने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। दोस्तों कोई भी Indian resident citizen P P F के अंदर अपना अकाउंट ओपन करा सकता है। आप चाहें सैलरीड एम्प्लॉय हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड हैं या चाहे कोई माइनर ही क्यों ना हो, एक माइनर भी अपने पेरेंट्स या गार्डियन के साथ PPF अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। PPF में कोई एज लिमिट नहीं है, एक सीनियर सिटीजन भी PPF के अंदर अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। दोस्तों PPF की मैच्योरिटी पीरियड है फिफ्टीन इयर्स। पंद्रह साल के बाद PPF में जो भी इन्वेस्टमेंट आपने किया है वो मैच्योर हो जाता है और वो टोटल अमाउंट आप एक साथ विड्रॉ कर सकते हैं विद इंटरेस्ट। आप अगर पंद्रह साल की मैच्योरिटी के बाद भी अगर अपना PPF अकाउंट कंटिन्यू रखना चाहते हैं तो उस केस में आप पाँच पाँच साल के ब्लॉक्स में जब तक चाहें तब तक अपना जो PPF अकाउंट है उसको रिन्यू करा के कंटिन्यू रख सकते हैं। अब समझते हैं कि PPF में इन्वेस्टमेंट के लिए minimum amount and maximum amount क्या है। तो गाइज PPF के अंदर इन्वेस्टमेंट के लिए और PPF अकाउंट को एक्टिव रखने के लिए मिनिमम आपको पाँच सौ रुपये का जो बैलेंस है वो मेंटेन रखना पड़ता है। मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट लिमिट जो है PPF के अंदर वो है डेढ़ लाख रुपए। आप किसी भी फाइनेंशियल ईयर में डेढ़ लाख रुपए तक का इन्वेस्टमेंट PPF अकाउंट में कर सकते हैं। सो गाइस PPF में one of the best and important जो बेनिफिट माना जाता है वो टैक्स बेनिफिट को माना जाता है। PPF में आपको ट्रिपल एग्जेम्पशन का बेनिफिट मिल जाता है। सबसे पहला, जो भी अमाउंट आप इन्वेस्ट कर रहे हैं PPF के अंदर उसमें आप हर साल डेढ़ लाख रुपए तक का जो है टैक्स एग्जेम्पशन क्लेम कर सकते हैं as per the section eighty C of Income Tax Act. Second, जो भी आप इंटरेस्ट अर्न करते हैं अपने इन्वेस्टमेंट से, वो टोटल इंटरेस्ट जो है वो टैक्स फ्री होता है। थर्ड, पंद्रह साल की मैच्योरिटी पीरियड के बाद जब आप अपना टोटल अमाउंट विड्रॉ करते हैं विद इंटरेस्ट, वो भी टोटल टैक्स फ्री होता है, यानी इन्वेस्टमेंट भी टैक्स फ्री, टैक्स क्लेम भी आप वहाँ पे कर रहे हैं, मैच्योरिटी के बाद जो भी आपने मुनाफा कमाया वो भी टोटल टैक्स फ्री होता है PPF के अंदर। सो दोस्तों, अब बात करते हैं PPF के पार्शियल विड्रॉल्स एंड लोन्स के रूल्स के बारे में। तो दोस्तों, जैसे कि हम जानते हैं कि PPF का जो मैच्योरिटी पीरियड है वो है फिफ्टीन इयर्स, यानी कि पंद्रह साल पूरे होने पर आप अपने PPF में available total balance with interest withdraw कर सकते हैं। लेकिन what if अगर आपको पंद्रह साल से पहले ही कुछ फंड्स की ज़रूरत है, इन that case P P F के पास क्या अवेलेबल है? तो guys, in that case P P F आपको पार्शियल विड्रॉल्स का ऑप्शन देता है। PPF में पार्शियल विड्रॉल का ऑप्शन आपके अकाउंट ओपनिंग के सिक्स फाइनेंशियल ईयर कंप्लीट होने के बाद ही अवेलेबल होता है, यानी कि टेक्निकली अगर बोला जाए तो आपका आपने जब अपना अकाउंट ओपन किया था PPF के अंदर, उसके सातवें साल के बाद से आप अपना जो पार्शियल विड्रॉल है PPF के अंदर वो कर सकते हैं। पार्शियल विड्रॉल के केस में आप अपने PPF Account में अवेलेबल टोटल बैलेंस का पचास परसेंट तक ही अमाउंट विड्रॉ कर सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं कर पाएंगे। पार्शियल विड्रॉल करने के लिए आपको फॉर्म सी फिल करना पड़ता है। हर एक फाइनेंशियल ईयर में आप मैक्सिमम एक बार ही पार्शियल विड्रॉल कर सकते हैं। तो ये थे कुछ रूल्स पार्शियल विड्रॉल्स के बारे में। लेकिन अगर आप अभी पार्शियल विड्रॉल के लिए भी एलिजिबल नहीं हैं और आपको जो है फंड्स की ज़रूरत है, इन that case P P F के पास कुछ अवेलेबल है क्या? तो yes, in that case also P P F आपको लोन का ऑप्शन प्रोवाइड करता है। अगर आप पार्शियल विड्रॉल के लिए एलिजिबल नहीं हैं तो इन that case आपके पास जो भी फंड्स अवेलेबल है PPF Account के अंदर, उसका पच्चीस परसेंट तक अमाउंट आप लोन के रूप में ले सकते हैं। अब इतना सब कुछ जान लिया है PPF के बारे में, तो ये भी जान लीजिए कि PPF Account ओपन कैसे होता है। तो गाइस, PPF Account ओपन करना बहुत ही आसान है। आजकल हर एक बैंक ऑनलाइन इंटरनेट बैंकिंग के द्वारा PPF Account ओपन करने का ऑप्शन देता है। तो आप अपने मोबाइल बैंकिंग या फिर इंटरनेट बैंकिंग में जाके बहुत ही ईजिली मिनटों के अंदर अपना PPF Account ओपन कर सकते हैं। अगर आप offline P P F account open करना चाहते हैं, इन that case आप अपने नज़दीकी बैंक ब्रांच में या फिर नज़दीकी पोस्ट ऑफिस में जाकर P P F account opening form ले सकते हैं। उसको फिल करके उसमें रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स अटैच करके सबमिट कर दें और आपका PPF Account ऑफलाइन भी ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों, अब हम आ चुके हैं वीडियो के एंड में, और वीडियो के एंड में मैं जाते जाते आपको PPF से रिलेटेड कुछ और इम्पॉर्टेंट और अहम बातें बताते हुए जाना चाहता हूं।
पहली बात समझ लेते हैं PPF के नॉमिनेशन से रिलेटेड। PPF में आप किसी को भी चाहें तो नॉमिनी बना सकते हैं। PPF में आप एक से ज़्यादा नॉमिनेशंस रख सकते हैं। एक से ज़्यादा नॉमिनेशंस के केस में आपको जितने भी नॉमिनी हैं उनका शेयर आपको डिफाइन करना पड़ेगा, उसका परसेंटेज आपको डिफाइन करना पड़ता है। PPF अकाउंट्स को एक बैंक से दूसरे बैंक में या फिर किसी भी पोस्ट ऑफिस में बहुत ही आसानी से ट्रांसफ़र किया जा सकता है। एक एन आर आई व्यक्ति PPF अकाउंट ओपन नहीं कर सकता, लेकिन एक इंडियन व्यक्ति जिसका एक PPF अकाउंट है, अगर वो बाद में एन आर आई बन जाता है तो उसका जो वो PPF अकाउंट है वो मैच्योरिटी पीरियड तक एक्टिव रहता है। तो दोस्तों ये थी PPF से रिलेटेड कुछ अहम और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस। इस वीडियो को कंक्लूड करते हुए मैं आप लोगों को यही कहना चाहूँगा कि जो PPF है काफ़ी safe and secure investment scheme है। साथ ही साथ ये काफ़ी अच्छे बेनिफिट्स जैसे कि tax benefits and higher interest rates, ये सारे बेनिफिट्स आपको प्रोवाइड करता है। तो आपको भी ज़रूर सोचना चाहिए इन्वेस्टमेंट के बारे में एंड अपना फ्यूचर सिक्योर करने के बारे में। Think about P P F and investing in the P P F. आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, because इस टाइप के वीडियोस मैं इस चैनल पर लेके आता रहता हूँ। Thank you so much for watching this video guys. Have a good day. Bye bye.